हेलो फ्रेंड्स, तो आज का हमारा Topic है imvic test. तो हम देख रहे हैं microbiology unit 2, जिसमें हम ऑलरेडी Staining के बारे में पढ़ चुके हैं सारा कुछ, और ये हमारा दूसरा Lecture है जिसमें हम पढ़ेंगे imvic test. ये भी हमारा बैक्टीरिया की आइडेंटिफिकेशन के लिए ही होता है जो हमारे Staining थे। ठीक है फ्रेंड, तो अगर आपको पुरानी फर्स्ट फर्स्ट Lecture मतलब फर्स्ट यूनिट और अगर फर्स्ट Lecture देखना हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा या आप चैनल में जाके अंदर देख सकते हैं। तो हम देखते हैं आज imvic test, इसको हम IMViC test बोलते हैं। तो ये आखिर करता क्या है? तो जब हमने Staining में पढ़ा था तो Staining में हमने क्या देखा था कि हम जैसे बैक्टीरिया जो हमारा एक बैक्टीरिया का ये है, तो इन बैक्टीरिया को हम Staining के द्वारा तैयार करते थे और फिर इनको हम स्लाइड पे रख के और माइक्रोस्कोप की हेल्प से देखते थे और फिर हम इनको पहचानते थे कि कौन सा बैक्टीरिया कौन सा है, डिफ्रेंशिएट। लेकिन अब यहाँ पे हम एक चीज़ देखी कि हम यहाँ पे उसके शेप और साइज इन दोनों चीज़ों को देख के मतलब पहचानते थे। लेकिन अगर किसी दो बैक्टीरिया हैं उनका अगर शेप और साइज ये दोनों अगर सेम हो तब हम उसको कैसे पहचानेंगे? तो इन सब के लिए मतलब हमारा निकला है केमिकली टेस्ट के द्वारा, फिर हम उनको पहचानते हैं। तो उसमें एक केमिकली टेस्ट में हमारा आता है यहाँ पे biochemical test में imvic test, IMViC test. अब कैसे, जैसे आप ही समझिए कि कोई दो जुड़वा भाई हैं, अब उनको आप अगर ऐसे सामने से देखेंगे तो आप पहचान नहीं सकते कि कौन राम है कौन श्याम है, नहीं पहचान सकते ना। तो हमको क्या करेगा, फिर उनके अंदर की कुछ डिटेल्स पता लगानी पड़ेगी, उनके बात करने के तरीके से, या अगर उनकी क्लास अलग हुई तो उससे मतलब उनसे बातचीत करके अंदर से हमको पता लगाना पड़ेगा कि कौन कौन है कौन नहीं है। तो यही होता है कि हम यहाँ पे क्या करते हैं कि बैक्टीरिया के हम केमिकली रिएक्शन कराते हैं और केमिकल रिएक्शन के जरिए हम पता लगाते हैं कि वो बैक्टीरिया कौन सा है और मतलब नेचर क्या है, ये सब चीज़ें। तो अब इन बैक्टीरिया कौन से बैक्टीरिया होते हैं जो ऐसे मतलब सेम होते हैं, तो ये हमारे आते हैं एंटीरो बैक्टीरिया फैमिली के। अब एंटीरो बैक्टीरिया फैमिली ये हमारी जिसको हम ई फैमिली बोलते हैं, इसमें हमारे जैसे हम एग्जाम्पल रख लें तो एक एंटीरियो बैक्टीरियो कॉली हो गया और एक एंटीरियो बैक्टीरियो एरोजेंस हो गए। तो ये दोनों जो हमारे हैं इनका शेप और साइज दोनों हमारा क्या है, सेम है। अब हम इसको पहचानेंगे कैसे, पता कैसे लगाएंगे कि कौन सा कॉली है हमारा और कौन सा एरोजेंस है। तो इन चीज़ों के लिए हमारे हैं ये imvic test. तो ये हमारे क्या है, एक टेस्ट ऑफ सीरीज है, मतलब इसके अंदर हमारे चार टेस्ट आते हैं। इम्बिस हम वर्ड से ही समझे तो ई फॉर हमारा आता है इंडोल, एम फॉर हमारा आता है मिथाइल रेड टेस्ट, और वी आई फॉर आता है हमारा बोगस प्रोस्क्योर टेस्ट, और सी फॉर आता है हमारा सिट्रेट यूटिलाइजेशन टेस्ट। तो हम एक एक करके इनको समझ लेते हैं। और इसमें सिंपल यही है कि आई में मतलब अगर इंडोल प्रेजेंस है तो वो हमारा इंडोल टेस्ट पॉजिटिव देगा, मिथाइल रेड में अगर हमारा एसिड प्रेजेंस दिखा रहा है तो वो हमारा रेड कलर देगा और हमारा वो एम आर टेस्ट ये पॉजिटिव होगा। और अगर वी जी में हमारा एसीटोन प्रेजेंट है तो ये हमारा ये कलर देगा, पिंक कलर फाइनली देगा, तो हमारा ये बीपी प्रेजेंट, बीपी टेस्ट मतलब पॉजिटिव होगा। और सिट्रेट यूटिलाइजेशन में अगर हमारा मतलब कोई भी बैक्टीरिया सिट्रेट की हेल्प से कार्बन सोर्स हमारे बैक्टीरिया को कार्बन सोर्स चाहिए, तो कार्बन सोर्स अगर ये मतलब यूटिलाइज करवा पाता है सिट्रेट की हेल्प से, तो हमारा वो बैक्टीरिया है वो मतलब पॉजिटिव शो करेगा सिट्रेट टेस्ट को। तो ये हमारा सिंपल है, एक एक करके समझते हैं कैसे और ये पॉजिटिव शो करेगा। अब इनको डिफ्रेंशिएट कैसे करते हैं ये भी हम अभी देख लेते हैं। तो जैसे हमारा ई कॉली है, तो ई कॉली हमारा इन चारों में से दो टेस्ट जो हमारे आई टेस्ट और एम टेस्ट, इनको पॉजिटिव शो करता है। तो अगर ये इंडोल और मिथाइल रेड टेस्ट पॉजिटिव होंगे, इससे हम समझ जाएंगे कि ये बैक्टीरिया हमारा, जिस बैक्टीरिया ने मतलब इन दोनों को पॉजिटिव दिया है वो हमारा ई कोली है, और ये आई और एम वाले शो करते हैं। और जो बैक्टीरिया हमारे पॉजिटिव शो, जैसे बी वोगस बीपी टेस्ट और सिट्रेट टेस्ट, इन दोनों को अगर पॉजिटिव शो करते हैं तो हम समझ लेते हैं कि वो बैक्टीरिया हमारे ई एरोजेंस हैं। अब चलिए हम देखते हैं और आपके सारे डाउट्स क्लियर होते हैं कैसे। तो हमारा पहला है इंडोल प्रोडक्शन टेस्ट। अब ये होता क्या है कि many bacterial species which possesses enzyme tryptophanase, मतलब ट्रिप्टोफैनेज। तो बहुत सारे एंजाइम है जो क्या करते हैं, ट्रिप्टोफैनेज को रिलीज करते हैं। और ट्रिप्टोफैनेज ये एंजाइम है, ये हमारा करता क्या है कि जो हमारा एक अमीनो एसिड होता है, अमीनो एसिड, इसको ये क्या करता है, डिग्रेड कर देता है। किससे? ये ट्रिप्टोफैनेज जो हमारा ए ई ए एस ई, यहाँ ए एस ई वर्ड लग जाए इसका मतलब क्या है, वो एक हमारा क्या है, एंजाइम है। तो ट्रिप्टोफैनेज जो अमीनो एसिड है हमारा, इसको समझ लेना, अमीनो एसिड को ट्रिप्टोफैनेज क्या करता है, इंडोल कन्वर्ट करता है, प्लस हमारा पायरुविक एसिड यानी कि पायरुवेट, प्लस हमारा अमोनिया यानी कि एन एच थ्री। तो ये तीन चीज़ें निकालता है हमारा ये अमीनो एसिड ट्रिप्टोफैनेज की प्रेजेंस में। तो हमको बस इतना इसमें प्रूव करना है कि हमारा इंडोल प्रेजेंट है, तो हम ये प्रूव कर सकते हैं कि जो हमारा इंडोल प्रोडक्शन टेस्ट है, मतलब इंडोल की प्रोडक्शन इसमें हो रही है, वो पॉजिटिव है कि नहीं है। और ये प्रूव करने के लिए हमको करना क्या है, तो ये हमारा है प्रोसीजर। फ्रेंड्स अगर ये एग्जाम में पूछा जाता है तो चाहे आप एक बार को इसको ना लिखें, लेकिन ये आपको प्रोसीजर जरूर लिखना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो होता क्या है कि हम inoculate the test micro organism into peptone water for check indole production. तो हम क्या करते हैं, जो हमारा जैसे इसमें टेस्ट ऑर्गेनिज्म है, जहाँ पे ये हमारा क्या है टेस्ट ऑर्गेनिज्म, मतलब जिसमें हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म चेक करते हैं। यहाँ तक हमारे क्या बढ़े हुए माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जिनको हमें चेक करना है कि ये हमारा ई कॉली है कि ई हमारा एरोजेंस है, तो इसकी प्रेजेंस को हमें इसमें पता लगाना है कि ये कौन सा है। तो ये हमारा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। इसमें हम क्या करते हैं कि पेप्टोन वाटर ऐड कर देते हैं। पेप्टोन वाटर हमने यहाँ ऐड कर दिया। फिर हम इसको क्या करते हैं कि इसको हम इन इनक्यूबेटिंग, इनक्यूबेटिंग मतलब होता है कि हम इसको मतलब ये मिला के अच्छे से प्रिपेयर करके फिर हम इसको रख देते हैं। रखते कहाँ पे हैं, 37 डिग्री सेल्सियस पर करेक्ट 2 से 4 दिन के लिए। और 2 से 4 दिन के लिए हम इसको रख देते हैं। उसके बाद हम इसमें क्या करते हैं, कोबाक रिजेंट होता है, कोबाक रिजेंट को हम क्या करते हैं इसमें ऐड करते हैं। और ऐड करने के बाद 0.5 एम एल ऐड करते हैं। उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं, जेंटली प्रॉपर मिक्स करने के बाद अगर उसमें रेड कलर, यहाँ पे जो रेड कलर की रिंग फॉर्म हो जाती है, तो हम इसको समझते हैं कि ये हमारा इंडोल पॉजिटिव टेस्ट है। मतलब कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमने यहाँ पे डाला है और इसमें अगर यहाँ पे रेड कलर की रिंग फॉर्म हो गई तो वो क्या देगा हमारा इंडोल पॉजिटिव टेस्ट। और इंडोल पॉजिटिव टेस्ट देने का मतलब क्या है कि वो हमारा कंपाउंड है वो हमारा क्या है, ई कोली, क्योंकि इंडोल पॉजिटिव टेस्ट हमारा कौन देते हैं, ई कोली, तो हमारे ई कोली है। और अगर बाई चांस इसमें हमारी रेड रिंग नहीं आती है, इसका मतलब क्या है, ये हमारा क्या होगा, इंडोल नेगेटिव टेस्ट होगा हमारा। और नेगेटिव टेस्ट इंडोल का कौन देते हैं, ई एरोजेंस, क्योंकि ये पॉजिटिव देते हैं बी का, तो हमारे कंपाउंड ई कोली नहीं होंगे, वो ई एरोजेंस होंगे। सिंपल है ना फ्रेंड्स, बस हमको प्रेजेंस पता लगानी है कि आखिर इसमें है कि नहीं है। ये हमारे हो गए इंडोल। अब हम दूसरा अपना टेस्ट देख लेते हैं। दूसरा हमारा है मिथाइल रेड एमआर टेस्ट। अब मिथाइल रेड में होता क्या है कि सबसे पहले हमको इसमें जैसे जब ग्लू जो हमारा कार्बोहाइड्रेट होता है, उस ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं उसकी फर्मेंटेशन की जाती है इसमें, तो क्या होता है कि एसिड प्रोड्यूस होता है। कैसे इस चीज़ को समझ लेते हैं हम, तो एक चीज़ आप यहाँ पे समझिए कि अगर हमारा एसिड किसी चीज़ का प्रोड्यूस होगा, एसिड इंक्रीज होगा, तो एसिड क्या होता है कि जो हमारी पीएच है वो यहाँ से जीरो से लेकर चौदह तक होती है, बीच में सात होती है। तो सात से नीचे यहाँ पे क्या होते हैं एसिड, मतलब जिनका पीएच कम होता है, यहाँ से होते हैं बेस। अब अगर हमारा एसिड प्रोड्यूस होगा, इसका मतलब क्या है, पीएच हमारी सात से कम जाएगी ना, क्योंकि एसिड है तो हमारी पीएच 4.5 तक पहुंच जाती है लगभग। और यही इसका सिंपल प्रिंसिपल है कि पीएच हमारी डिक्रीज हो जाती है, इसलिए वो एसिड होता है। अब हम इसको देखते कैसे हैं कि आखिर ये है कि नहीं है, सच्चाई है कि नहीं है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हमने यहाँ पे लिया एक टेस्ट ऑर्गेनिज्म, जो हमारा माइक्रो ऑर्गेनिज्म, इसमें हमने टेस्ट लिया। इसके बाद हम इसमें मिला देते हैं ग्लूकोज फॉस्फेट ब्रोथ, ये हमने तीन चीज़ें मिलाई। देखो ग्लूकोज फॉस्फेट एक ही है, मतलब ग्लूकोज फॉस्फेट ब्रोथ, इसको हम मिला देते हैं। फिर हम इसको रख देते हैं कितने टाइम के लिए, thirty degree cell thirty seven degree Celsius पे दो से पाँच दिन के लिए रख देते हैं। इसके बाद ये हमारा पूरा तैयार हो जाता है। इसके बाद हम इसमें क्या करते हैं, 0.04 सॉल्यूशन हम इसमें मिथाइल रेड सॉल्यूशन का मिलाते हैं। अब यही हमारा मेन टेस्ट है मिथाइल रेड। इसके बाद क्या करते हैं, हम इसको अच्छे से मिक्स करते हैं जेंटली। उसके बाद हम इसमें देखते हैं चेंज इन कलर, मतलब कलर का चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और चेंज इन कलर के बाद हमारे सामने दो चीज़ें आती हैं कि अगर हमारा रेड कलर आया, मतलब इसके बाद जो हमारा यहाँ पे रेड कलर ऑब्जर्व होता है, मिथाइल रेड डाला है, अब मिथाइल रेड डाला, अगर उसमें रेड कलर आता है तब हम कहते हैं कि हमारा ये टेस्ट क्या है, पॉजिटिव। और अगर रेड की जगह येलो कलर आता है तब हम कहेंगे कि ये हमारा क्या है, नेगेटिव। और हमारा पॉजिटिव क्या है, तो हम यहाँ पे देख ही चुके हैं कि जो हमारे ई कॉली हैं वो मिथाइल रेड को पॉजिटिव कहते हैं। तो अगर हमारा रेड कलर शो होता है इसका मतलब वो हमारा ई कोली बैक्टीरिया है, और अगर हमारा रेड कलर शो नहीं होता, येलो कलर शो होता है तो वो क्या देगा, नेगेटिव। और ई कॉली क्या देते हैं, ये नेगेटिव देते हैं, मतलब ई कॉली ये नेगेटिव दे रहे हैं, ये पॉजिटिव दे रहे हैं, और ई कॉली ये पॉजिटिव दे रहे हैं और ये वाले नेगेटिव दे रहे हैं। तो सिंपल हमारा यहाँ पे ये हो चुका है दूसरा टेस्ट भी कंप्लीट। अब हम तीसरा टेस्ट अपना देखते हैं, Voges Proskauer test, BP test. इसमें होता क्या है कि इसमें भी हमारे जो बैक्टीरिया है वो कार्बोहाइड्रेट की फर्मेंटेशन करते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, एसीटोन बनाते हैं। अब एसीटोन बन रहा है अब यहाँ पे हुआ क्या, एसीटोन की प्रेजेंस, तो बैक्टीरिया ने कार्बोहाइड्रेट का मतलब फर्मेंटेशन होके क्या बना, एसीटोन। अब वो एसीटोन क्या करता है, जो स्मॉल अमाउंट ऑफ एसीटोन है वो किसी मीडियम मतलब जो हमारा बना है मीडियम उसको ऑक्सीडाइज करके डी एसिटाइल बना देता है। और डी एसिटाइल फिर क्या करता है, हमारा पेप्टोन के साथ रिएक्ट करके हमारा रेड कलर शो करता है। तो ये है इसका प्रिंसिपल सिंपल। अब इसको हम समझते हैं प्रोसीजर के जरिए, तो आपको ये बहुत ज़्यादा सिंपल लगेगा। तो कैसे करके हम देखते हैं कि हमारा क्या है, इनऑक्यूलेट टेस्ट माइक्रो, मतलब हम तैयार करते हैं टेस्ट माइक्रो ऑर्गेनिज्म को यहाँ पे, और उसमें हम क्या ऐड करते हैं, ग्लूकोज फॉस फॉस्फेट ब्रोथ, जो हमने अभी इसमें यूज की थी वही हम इसमें कहते हैं ग्लूकोज फॉस्फेट ब्रोथ। अब ग्लूकोज फॉस्फेट जो हमारा ब्रोथ है वो इसमें जब हम डाल देते हैं, इसके बाद हमारा ये सॉल्यूशन तैयार है। इसके बाद हम इसको रख देते हैं इनक्यूबेटिंग, मतलब इसको थोड़ी रख देते हैं तैयार करके तीस सैंतीस डिग्री सेल्सियस पर दो दिन के लिए। और इस दो दिन के बाद फिर हम क्या करते हैं, जब हमारा ये दो दिन बाद आ जाता है फिर हम इसमें डालते हैं one M L K O H potassium, इसमें हम डाल देते हैं। इसके बाद हम एक चीज़ और डालते हैं, वो हमारा है तीन एम एल अल्फ़ा नेप्थॉल। और जो नेप्थॉल है ना वो हमारा मतलब एब्सोल्यूट एल्कोहल के तहत तैयार किया गया। मतलब आप ये समझिए अगर डायग्राम की फॉर्म में, तो ये हमारा नेप्थलीन होता है, तो ये हमारा नेप्थॉल जब बनेगा तो मतलब डेरिवेटिव, तो हमने यहाँ ये लगा दिया, तो ये हमारा नेप्थॉल बना और ये ओ एच मतलब हमारा क्या होता है एल्कोहल। तो ये सिंपल हमारा क्या है, नेप्थॉल इन एब्सोल्यूट एल्कोहल। और ये हमारा फाइव परसेंट मतलब फाइव परसेंट ऑफ बना है, मतलब फाइव परसेंट ऑफ एब्सोल्यूट सॉल्यूशन के बाद। फिर इसको तीन एम एल हम इसमें और डाल देते हैं, ये हमारा पूरा तैयार किया गया। इसके बाद हम ऑब्जर्वेशन देखते हैं कि आखिर हो क्या रहा है। तो अगर हमारा इसके बाद कंपाउंड जो ये हमारा पूरा तैयार हुआ है, ये अगर पिंक कलर शो करता है, कौन सा पिंक कलर, तो हम मानते हैं कि जो हमारा वीपी टेस्ट हुआ है वो हमारा पॉजिटिव है। दो तीन मिनट के अंदर ही ये शो करना चाहिए। तो हमारा जो बीपी टेस्ट है वो हमारा पॉजिटिव है। और अगर बीपी टेस्ट पॉजिटिव होता है, इसका मतलब हम क्या समझते हैं कि जैसे बीपी, ये हमारा जो बीपी टेस्ट है ये अगर पॉजिटिव है, इसका मतलब हमारे जो बैक्टीरिया यानी कि जो हमने इसमें टेस्ट ऑर्गेनिज्म में लिए हैं, ये बैक्टीरिया हमारे कौन से हैं, ई एरोजेंस हैं। और, और इसमें कौन से बैक्टीरिया नहीं होंगे, तो हमारे ई कॉली बैक्टीरिया नहीं होंगे, क्योंकि वो नेगेटिव टेस्ट देते हैं इसका जो बीपी टेस्ट है उसको। ये हमारा हो गया। अब हम चौथा देखते हैं सिट्रेट यूटिलाइजेशन। ये बहुत ही सिंपल, इसमें क्या है कि जैसे हर बैक्टीरिया को अपनी प्रोडक्शन के लिए कार्बन सोर्स चाहिए, ये हमने पढ़ा था जब हम कल्चर मीडिया और इन चीज़ों में पढ़ रहे थे कि न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट, तो उसमें कार्बन सोर्स चाहिए। तो होता क्या है कि जो बैक्टीरिया, जैसे ये हमारे बैक्टीरिया है, यहाँ पे जो बैक्टीरिया भरे हुए हैं, तो अगर ये बैक्टीरिया में इतनी मतलब एबिलिटी है, इतनी ताकत है कि ये सिट्रेट को, जो हमारा सिट्रेट हो, इसको यूज करा के, इसका यूज करके और ये सिट्रेट को क्या बना सकें, कार्बन सोर्स में कन्वर्ट करा सके, मतलब एज अ कार्बन। तो ये हमारा बैक्टीरिया है वो हमारा क्या देगा, सिट्रेट पॉजिटिव टेस्ट। ये सिंपल है। और अगर कोई बैक्टीरिया सिट्रेट पॉजिटिव टेस्ट दे देता है, इसका मतलब क्या है कि वो बैक्टीरिया ई कोली और ई ई कोली और ई एरोजेंस। इसमें हमारा क्या है, ई एरोजेंस, क्योंकि ई एरोजेंस हमारा सिट्रेट टेस्ट पॉजिटिव देता है और सिट्रेट नेगेटिव टेस्ट हमारा कौन सा देता है, ई कोली। तो ये हम क्या कर रहे हैं कि सिर्फ इन टेस्ट की मदद से कि ये पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, इन टेस्ट की मदद से हम क्या पता लगा रहे हैं कि कौन सा बैक्टीरिया है, वो ई कोली है कि एरोजेंस है या फिर और हमारे ई फैमिली के बैक्टीरिया हैं, उन सबको आपस में हम डिफ्रेंशिएट करते हैं। अगर हम इसको बेसिक सिंपल उसमें समझें तो ये हमारा यही है कि किसी फैमिली के चार मेंबर हैं और चारों मेंबर हमारे सारे मतलब गन रंग रूप हर चीज़ में मतलब सेम है, गुण भी सेम है, बस हमको पता लगाना है कि इसमें से ये कौन सा है, वो कौन सा, ये कौन सा, वो कौन सा। तो हम कैसे पता लगाएंगे? उनके कुछ नेचर के आधार पर या उनकी क्लास, जैसे हमारे कॉलेज में कोई पढ़ रहे हैं, चार हैं, चारों चार लोग सेम हैं, अब उनको पता कैसे लगाएंगे कौन सा, तो उनके हम सेमेस्टर के बेस पे कि ये सेमेस्टर इसका अलग है, ये इसका अलग है, ये इसका अलग है, मतलब कुछ ना कुछ डिफरेंस हमको मिल ही जाता है। तो वही यहाँ पे हुआ कि हम इनके केमिकल टेस्ट लेते हैं, imvic test, और इसके जरिए हम पता लगा लेते हैं ई बैक्टीरिया के कि क्या क्या डिफ्रेंशिएट है। तो ये हमारे सिंपल चारों बैक्टीरिया थे और ये हमारे किसकी क्लासिफिकेशन, जो हमारे एंटिक बैक्टीरिया होते हैं, एंटेरो बैक्टीरिया, तो ये ग्राम नेगेटिव एंटेरो बैक्टीरिया होता है, इसके अंदर के जितने हमारे एंटेरो बैक्टीरिया की फैमिली है उन सबको ये डिफ्रेंशिएट करने में बहुत हेल्पफुल है। तो I hope आप लोगों को ये पूरी की पूरी वीडियो समझ आ गई होगी, हमारे imvic test क्या होते हैं सिंपली समझ आ गए होंगे। लेकिन अगर फर्दर आपको कोई भी डाउट है तो आप इजीली कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं, मुझसे पूछ सकते हैं, मैं डायरेक्टली आपको उसका आंसर बताऊंगा, सॉल्यूशन करूंगा। तो अगर आपको नोट्स चाहिए हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वरना आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या हमारे Telegram channel at the rate Carewell pharma पे आ जाकर आपको मिल जाएंगे। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम स्टेरिलाइजेशन को कंटिन्यू करेंगे। तो तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.